हाय फ्रेंड्स, आज हम वन मंथ रिव्यू करेंगे realme 7 का। इसको मैंने ट्वेंटी फर्स्ट सितंबर को परचेज़ किया था और मुझे आज इस आज डेट है हमारी ट्वेंटी सिक्स अक्टूबर, तो इसे मुझे तकरीबन एक महीना पाँच दिन या छः दिन हो चुका है। तो आज मैं इसमें बताऊंगा कि इसमें मुझे क्या कमियां और क्या अच्छाइयाँ लगी। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले इसके फिंगरप्रिंट और कैमरा की बात करेंगे, फेस लॉक की। फिंगरप्रिंट की बात करें तो आप देख सकते हैं ये वन टच में ये पूरा काम करता है हमारा। फिंगरप्रिंट हमारा अच्छे से वर्क करता है। अगर फेस लॉक की बात करें, फेस लॉक भी हमारा इंस्टेंट खुल जाता है, थोड़ा सा समय लेता है एक दो सेकंड्स का। बाकी फेस लॉक तो हमारा ये परफेक्ट है। आप देख पा रहे होंगे कि इसमें हमारी realme 7 है, एंड्रॉयड वर्जन टेन मिलता है हमें और यू आई वर्जन इसका वन पॉइंट ज़ीरो है। ये मेरे पास सिक्सटी फोर जी बी और सिक्स जी बी वाला वेरिएंट है। अगर इसके डिज़ाइन की बात करें तो मुझे ये काफ़ी अच्छा लगा डिज़ाइन, तो इसका डिज़ाइन भी इसका काफ़ी अच्छा है। इसका फोर हमको कैमराज मिलते हैं। इसमें हमें कैमराज में भी काफ़ी नए नए फीचर्स देखने को मिलते हैं। One X, two X, three X, five X तक हमें जूम देखने को इसमें मिलता है। इसमें पोर्ट्रेट सिक्स, इसमें हमें सिक्सटी फोर मेगापिक्सल कैमरे का अलग से ऑप्शन देखने को मिलता है। अगर इसके पॉजिटिव की बात करें तो इसका कैमरा, इसके कैमरा क्वालिटी बहुत अच्छी है और इसके फ्रंट वाले स्पीकर से भी अगर बात करते हैं हम फ़ोन में तो भी काफ़ी अच्छी आवाज़ आती है। वाईफाई की बात करें तो इस फाइव जी एच का सपोर्ट देखने को मिलता है। इसमें हम फाइव जी वाईफाई राउटर को कनेक्ट कर सकते हैं इसमें वाईफाई इस फ़ोन में भी। इसकी बैटरी की बात करें तो हमें इसमें बैटरी बैकअप काफ़ी अच्छा देखने को मिलता है। इसमें हमें थर्टी वोट का फास्ट चार्जिंग देखने को मिलता है जो हमारा चार्जिंग फास्ट करता है। इसके मैंने चार्जिंग टेस्ट का वीडियो भी बना रखा है कि ये कितनी देर में ज़ीरो से हंड्रेड परसेंट चार्ज होता है। अगर वो आप वीडियो देखना चाहें तो आपको डिस्क्रिप्शन में उस वीडियो का लिंक मिल जाएगा, आप वो वीडियो भी देख सकते हैं। बाकी इसका बैटरी भी, बैटरी बैकअप काफ़ी अच्छा है। इसमें हमें फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी देखने को मिलती है। नेगेटिव की बात करें तो सबसे पहले इसमें लैगिंग का बहुत इशू है। ये हमारा फ़ोन बहुत लैग होके चलता है। जैसे मैं अभी इसका क्रोम ब्राउज़र ओपन करता हूँ तो आप देख पा रहे होंगे कि कितना ये धीरे ओपन हो रहा है, देख सकते हैं आप।
इसमें Realme ने हमें तीन अपडेट दे रखे हैं, उसके बाद भी ये इशू इनका सॉल्व नहीं हो रहा है। अब ये इनका सॉफ्टवेयर इशू है या हार्डवेयर इशू है ये अभी तक कुछ पता नहीं है, पर ये फ़ोन बहुत ज़्यादा लैग होके चलता है। जैसे मैं अभी सेटिंग्स को ओपन करूँगा, आप देख पा रहे होंगे कि ये बहुत धीमे से स्टार्ट हो रहा है। देखें आप, जैसे मैं कोई और एप्लीकेशन ओपन करूँ, प्ले स्टोर, इसके क्लिक होने के बाद ये बहुत टाइम बाद ही ओपन होता है। और जबकि ये सिक्स जी बी का वेरिएंट है और इसकी स्पीड हमें काफ़ी अच्छी देखने को मिलनी चाहिए थी, पर इसमें स्पीड का बहुत ज़्यादा इशू आ रहा है और ये हमारा फ़ोन काफ़ी लैग होके चलता है। तो अगर आप भी realme 7 के यूज़र हैं तो क्या आपको भी ये प्रॉब्लम फेस करने को मिलती है? तो आप प्लीज़ मुझे comment करके ज़रूर बताइए। तो फ्रेंड्स, अगर आप ये फ़ोन बाय करना चाहते हैं तो आप इसके अगर सॉफ्टवेयर का इशू या इसमें कौन सा इशू है वो अभी तक कंफर्म नहीं है, वो अगर सॉल्व होता है तो ये आप ये फ़ोन ज़रूर आपके लिए बहुत अच्छा होगा। अभी क्या है कि इसमें हमें लैगिंग का इशू बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है, जो एप्लीकेशन है बहुत धीरे ओपन होती है। तो फ्रेंड्स, वीडियो अच्छा लगा हो तो आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। हाँ तो फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं ऐसे ही किसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो में। Thank you friends.